नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सांगानेरी फैब्रिक में से स्टाइलिश पैंट कुर्ती कैसे तैयार की जाती है उसकी पूरी डिटेल इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप ये सेम ड्रेस परचेज़ करने में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहले हम स्ट्रेट पैंट की कटिंग करेंगे। इसके लिए कपड़े को विड्थ में आपको फोल्ड करना है। देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लें। जो खुली हुई साइड है वो मैंने अपनी तरफ रखी है। अब यहाँ से हम पैंट का जो फ्रंट साइड है वो पहले कट करेंगे। ऊपर से 2 इंच इलास्टिक के लिए मार्क करें। उसके बाद पैंट की लेंथ के लिए मार्क करेंगे। इस मार्क के बाद इस तरीके से पैंट की लेंथ मैंने ली है 37। 37 में हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे और 37.5 पे हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे। यहाँ फोल्डिंग के लिए हमें एक्स्ट्रा नहीं लेना। लेंथ पे मार्क करने के बाद अब हम यहाँ पर क्रॉच की लेंथ के लिए मार्क करेंगे। क्रॉच की लेंथ हमें हिप साइज़ का चौथा भाग करके उसमें 2.5 इंच एक्स्ट्रा लेना है। हिप मेज़रमेंट है 40, उसका चौथा भाग करके उसमें 2.5 इंच एक्स्ट्रा लें और इस तरीके से 12.5 इंच तक मार्क कर लें। अब यहाँ से हम आसन निकालेंगे। यहाँ भी हिप मेज़रमेंट का चौथा भाग करके उसमें हमें 2.5 से 3 इंच एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ मैंने 12.5 इंच पे ही मार्क किया है। अंदर की तरफ 2.5 इंच पे इस तरीके से मार्क कर लें और यहाँ क्रॉच का शेप दे दें। अब जितना भी हमने आसन मार्क किया है उसके बिल्कुल आधे पर इस तरीके से मार्क कर लें। अब यहाँ से आप मेज़र करेंगे, ये करीब 6.25 इंच है, तो यहाँ मोरी पर भी हमें 6.25 इंच पे मार्क करना है। अब मोरी की साइज़ हम 8 इंच रखेंगे। 8 इंच के लिए जो बीच में हमने मार्क लगाया है उसके 4 इंच एक तरफ मार्क करेंगे और 4 इंच दूसरी तरफ मार्क करेंगे। ये हमारा मोरी का साइज़ है। अब क्रॉच लाइन से लेके मोरी तक हमें लेग शेपर की हेल्प से इन दोनों मार्क्स को इस तरीके से मिलाना है।
अब सामने वाली साइड भी हम स्केल को इस तरीके से घुमा के और सेम शेप में इनको जोड़ देंगे। ये फ्रंट पैनल की कटिंग हो चुकी है। अब बैक पार्ट के लिए हम कपड़े को इस तरीके से घुमाएंगे। अब इस फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर हमें अच्छे से इसको सेट करना है। अब जो क्रॉच वाली साइड है उसे इस तरीके से एक्सटेंड कर लें। यहाँ इसे हम 2.5 से 3 इंच एक्स्ट्रा लेंगे। अगर आपको ज़्यादा लूजिंग पसंद है तो आप 3 इंच एक्स्ट्रा ले लें। यहाँ ऊपर की तरफ भी हम सेम 3 इंच एक्स्ट्रा लेंगे और यहाँ इस तरीके से क्रॉच का शेप दे देंगे। अब मोरी से लेके क्रॉच तक जो बीच वाला पार्ट है वहाँ पर 1.75 इंच पे मार्क करें और मोरी पर हमें 1 इंच तक मार्क करना है। अब इन मार्क्स को भी हम सेम इसी शेप में मिला लेंगे। क्रॉच की जो ऑपोजिट वाली साइड है यहाँ सेम कटिंग करनी है, वहाँ कुछ भी हमें चेंज नहीं करना। अब जो मार्किंग की है वहाँ पर कटिंग कर लें। ये पैंट की पूरी कटिंग हो चुकी है। अब देखिए पैंट को जब हम स्टिच करेंगे तो जब आप इन दोनों पैनल्स को इस तरीके से जोड़ेंगे तो जो बैक पार्ट वाली क्रॉच है वो यहाँ से करीब आधा इंच बढ़ रही है, तो इसको हमें आधे से 0.75 इंच इस तरीके से एक्स्ट्रा काट देना है। देखिए जितना भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर लें। पैंट की पूरी कटिंग हो चुकी है। अब हम स्ट्रेट कुर्ती की कटिंग करेंगे। कुर्ती को कट करने के लिए पहले कपड़े को पूरा लंबाई में फोल्ड करें। लंबाई में फोल्ड करने के बाद जो हिप साइज़ है उसके अकॉर्डिंग हमें चौड़ाई में फोल्ड करना होता है। यहाँ हिप साइज़ 40 है तो उसका चौथा भाग करके मैंने 2 इंच एक्स्ट्रा लिया है और 12 इंच तक ये फोल्ड किया है।
बाकी साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लें। अब कुर्ती की लेंथ है यहाँ पर 44 इंच, उसमें 2 इंच ऐड करके बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा लंबाई से हटा लें। अब ये 4 फोल्ड है पूरा, इसमें हम अपनी साइज़ के अकॉर्डिंग कुर्ती कट करेंगे। यह शोल्डर लाइन है 7.25 इंच, आधा इंच ड्रॉप करना है। उसके बाद आर्म होल लेंथ हमें सेम 7.25 इंच पे मार्क करनी है। चेस्ट लाइन है 38, उसका हम चौथा भाग करेंगे और यहाँ सिलाई का ऐड करेंगे। शोल्डर लाइन से 15 इंच नीचे आएगी वेस्ट लाइन और 22 इंच नीचे आएगी हिप लाइन। यहाँ वेस्ट लाइन है 32, उसका भी चौथा भाग करेंगे और सिलाई का ऐड करेंगे। इन दोनों मार्क्स को इस तरीके से मिला लें। अब यहाँ हिप साइज़ है 40, उसका भी हम चौथा भाग करेंगे और सिलाई का ऐड करके इन मार्क्स को इस तरीके से बॉडी का शेप दे देंगे। अब देखिए यहाँ से हमें आर्म राउंड मार्क करना है। आर्म राउंड मार्क करने के बाद यहाँ गले की चौड़ाई हम पहले 2.75 इंच पे मार्क करेंगे। उसके बाद जो सामने आधा इंच ड्रॉप लिया है उसको शोल्डर स्लोप में इस तरीके से मार्क करके और कटिंग कर लें। अब इसमें से हम पहले बैक पैनल को हटा देंगे। बैक पैनल को हटाने के बाद फ्रंट पैनल में इस तरीके से फ्रंट आर्म राउंड की कटिंग करें। अब स्लीव्स के लिए हम ये 4 फोल्ड फैब्रिक रखेंगे। इसकी लेंथ है 16 इंच, इसकी विड्थ है 9.5। अब यहाँ से 3.5 तक आप ड्रॉप ले लें। यहाँ पर हम स्लीव कैप बनाएंगे। इस तरीके से स्लीव कैप का शेप दे दें। स्लीव ओपन साइज़ है यहाँ पर 6 इंच, उसमें सिलाई का ऐड करें और इन दोनों मार्क्स को इस तरीके से स्लांट में मिलाकर और स्लीव की कटिंग कर लें। यहाँ स्लीव में हम एक साइड इस तरीके से फ्रंट कटिंग करेंगे, करीब 1 इंच डीप। अब पहले बैक साइड वाली जो मार्किंग है उसे कट कर लें। उसके बाद इस तरीके से हम फ्रंट की कटिंग कर लेंगे। स्लीव कट करने के बाद अब हम स्टिचिंग स्टार्ट करेंगे। यहाँ मैंने योक पैटर्न बनाया है, इसके लिए ये फोल्डेड पेस्टिंग पेपर लें, करीब 12 इंच लंबा। यहाँ गले की चौड़ाई हमें 3 इंच पे मार्क करनी है और गले की लंबाई हम पहले 5 इंच पे मार्क करेंगे, उसके बाद 7 इंच पे। 5 इंच तक हमें यहाँ राउंड नेक का शेप देना है।
और उसके बाद इस तरीके से लीव का शेप देंगे। अब ऊपर से इस तरीके से योक की जो चौड़ाई है वो मैंने 4.5 इंच ली है और यहाँ से हम 3 इंच पे मार्क करेंगे और इन दोनों मार्क्स को मिलाकर हम ग्लास शेप बनाएंगे। अब इसकी कटिंग कर लें। बैक पैनल में इस तरीके से हम एक पतली लीव शेप में इस पेस्टिंग पेपर को 1 इंच चौड़ा कट कर लेंगे। अब इन दोनों को कपड़े पर पेस्ट कर लें। अब इस योक को कवर करने के लिए मैंने ये गोल्डन जिगजैग गोटा लेस ली है। इसको पूरे तीनों तरफ हमें इसे स्टिच कर लेना है। इस तरीके से लेस को स्टिच करने के बाद इसको आधा अंदर की तरफ फोल्ड कर लें और अच्छे से आयरन कर लें। अब कुर्ती का जो फ्रंट पैनल है उसको हम उल्टा रखेंगे। योक का सेंटर और कुर्ती का जो सेंटर है दोनों सेंटर एक साथ मिला लें और यहाँ पर नेक को स्टिच कर लें। इस नेक को स्टिच करने के बाद अंदर की तरफ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लें। यहाँ पूरे राउंड नेक पर छोटे कट लगा दें। बीच में से भी हम इस तरीके से कट लगाएंगे। अब योक को हम आगे की तरफ घुमा देंगे। बाद में हम यहाँ हुक एंड I use करेंगे। अब इस योक को यहाँ फिक्स करने के लिए यहाँ किनारी पर स्टिच कर लें। फ्रंट पैनल तैयार होने के बाद अब बैक पैनल में नेक की कटिंग करेंगे। यहाँ गले की चौड़ाई हमें 2.75 इंच रखनी है और गले की लंबाई 2 इंच। यहाँ हम राउंड नेक इस तरीके से कट कर लेंगे और बैक पैनल का जो सेंटर है वहाँ पर इस स्लीव को हम यहाँ स्टिच करेंगे। बैक पैनल को सीधा रखें और यहाँ इसको स्टिच कर लें। स्टिच करने के बाद बीच में से कट लगाएं और इसको अंदर की तरफ घुमा दें। देखिए इस तरीके से लीफ शेप तैयार हो चुका है। अब इस राउंड नेक को पूरा कंटिन्यू हम स्टिच करेंगे। इसके लिए मैंने ये उरेब पट्टी ली है। इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करके और पूरे राउंड नेक पर हम इसे स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद अब हम शोल्डर लाइन जोड़ेंगे। देखिए इस तरीके से शोल्डर लाइन को जोड़ना है।
शोल्डर लाइन को जोड़ने के बाद जो बैक पैनल में हमने ये उरेब पट्टी लगाई है उसको पूरा अंदर की तरफ घुमा दें और स्टिच कर लें। अब हम स्लीव्स तैयार करेंगे। स्लीव्स के लिए मैंने एक करीब 1.5 इंच चौड़ी बॉटम की स्ट्रिप ली है, उस पर हम ये लेस लगाएंगे और इस स्ट्रिप को यहाँ पर स्टिच करके और इस स्लीव्स को हम तैयार करेंगे। दोनों स्लीव्स इस तरीके से हमें तैयार करनी है। स्लीव्स तैयार करने के बाद पूरे आर्म राउंड पर हम स्लीव्स को गोल घुमाते जाएंगे और दोनों तरफ स्लीव्स लगा देंगे। स्लीव्स लगाने के बाद अब हमें साइड्स बंद करने हैं। स्लीव से लेके हिप लाइन तक जितना भी आपने सिलाई का एक्स्ट्रा रखा है उतना अंदर सिलाई में दबाएं। अपनी मेज़रमेंट के हिसाब से यहाँ साइड्स की मार्किंग कर लें और हिप लाइन तक इसे बंद कर लें। कुर्ती के दोनों साइड्स हमें इस तरीके से बंद कर लेने हैं। साइड्स बंद करने के बाद जहाँ तक आपने स्टिच की है उसे 1 इंच ऊपर कट लगाएं और यहाँ से इस तरीके से डबल फोल्ड करके और कुर्ती की स्लिट्स बनाएं। इस तरीके से कट लगा के आप स्लिट्स बनाएंगे तो कभी भी हिप लाइन से कुर्ती में खिंचाव नहीं आएगा। देखिए पूरी स्ट्रेट कुर्ती तैयार हो चुकी है। अब हम पैंट स्टिच करेंगे। पैंट के लिए सबसे पहले दोनों साइड की क्रॉच लाइन को स्टिच कर लें। कपड़े को आमने सामने रखें और दोनों क्रॉच लाइन को स्टिच कर लें। दोनों क्रॉच लाइन को स्टिच करने के बाद फ्रंट और बैक पार्ट को आमने सामने रखें और पैंट के साइड्स बंद करें। यहाँ हमें नीचे पैंट में मोरी में कट लगाना है, तो देखिए बिल्कुल एंड तक बंद करके यहाँ हमें करीब 2 इंच तक छोड़ देना है। 2 इंच छोड़ के और यहाँ इस स्टिच को डबल कर लें। अब जहाँ तक हमने स्टिच की है वहाँ तक इस तरीके से कट लगा दें। कट लगाने के बाद इस कपड़े को अंदर की तरफ इस तरीके से घुमा दें। अब यहाँ पर हम सूट का बॉर्डर यूज़ करेंगे। इसको पैंट के नीचे की तरफ रखना है। अब इसे हम इस तरीके से स्टिच कर लेंगे।
यहाँ पे जो कट वाला एरिया है वहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा ही कपड़ा अंदर की तरफ लें। यहाँ कट तक हमें स्टिच करना है और फिर से इसे घुमा के आगे की तरफ लेना है। सूट बॉर्डर को इस तरीके से स्टिच करने के बाद यहाँ बीच में फिर से कट लगा दें और इस बॉर्डर को आगे की तरफ घुमा दें। पूरा बॉर्डर आगे की तरफ घुमाने के बाद ऊपर से इस बॉर्डर को हम फोल्ड करके और यहाँ से स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड की मोरी को हमें इस तरीके से तैयार कर लेना है। मोरी तैयार करने के बाद अब हम मोरी को बंद करेंगे। यहाँ मोरी हमने 8 इंच रखी है। अब जितना फोल्डिंग का रखा है, ये करीब हमने 1 इंच फोल्डिंग का एक्स्ट्रा लिया था, तो 1 इंच तक हम इस तरीके से अंदर सिलाई में दबाएंगे और मोरी बंद कर देंगे। दोनों साइड की मोरी बंद करने के बाद अब हम इलास्टिक लगाएंगे। इलास्टिक के लिए सबसे पहले ऊपर वेस्ट लाइन को सिंगल फोल्ड कर लें। 30 वेस्ट लाइन के लिए मैंने ये 26 इंच लंबा इलास्टिक लिया है। इसको पूरा इस तरीके से घुमा के और दोनों साइड से इसे बंद कर लें। इलास्टिक को अच्छे से स्टिच करने के बाद अब वेस्ट लाइन पर हम इसको यहाँ स्टिच करेंगे। देखिए जितना फोल्डिंग का हमने रखा था उसको इसके ऊपर कवर करके और इलास्टिक लगाते जाएंगे। इलास्टिक के लिए एक साइड से इसको खींचते जाएं और दूसरी साइड पे स्टिच करें। इलास्टिक लगने के बाद इसे पूरे में इक्वल कर लें। ये पैंट भी हमारा पूरा तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये dress design पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए bye and thank you watching for this video.